आत्मा नमस्ते, मैं आपकी अपनी एस्ट्रोजर जॉक्टर मिघा गोयल, आज बात करते हैं व्रिश्चिक राशी वालों के लिए नया साल 2023 कैसा रहेगा? व्रिश्चिक राशी फल 2023 के अनुसार वर्ष 2023 व्रिश्चिक राशी के जातकों के जीवन में एक अमिट छाप छोड़ने वाला साबित होगा इस वर्ष आपको अपने करियर में उतार चड़ाव का सामना करना पड़ेगा और कुछ चनौतियां आपके सामने आएंगी विशेश तोर पर आपके प्रभाब में बड़ोतरी करेगी लेकिन परिजन में उतार चड़ाव वर्ष की शुरुवात में आपका मजबूती के साथ काम करेंगे आपका प्राक्रम बहुत चड़ा रहेगा जिसकी वज़े से आपको जीवन में बहुत कुछ अच्छा होगा व्रिश्चिक 2023 करियर राशी फल के अनुसार इस वर्ष व्रिश्चिक राशी के जातकों को स्वैम को साबित करना होगा क्योंकि 17 जनवरी को शनी मराज चौते भाब में बैटकर आपके छटे भाब और आपके दस्वे भाब को पूर दिश्चि से देखेंगे यदि आप नौकरी करते हैं तो शनी देव की ये दिश्चि आपसे बहुत महनत करवाएगी लेकिन यही महनत आपके काम भी आएगी क्योंकि आप अनुस्य सिद्ध होकर काम करेंगे तो उससे आपको नौकरी में अच्छी सफलता मिल सकती है साथी आपका करियर मजबूत होगा एप्रिल और अगस के महिने में विश्य श्रूप से तरक्की वाले महिने साबित हो सकते हैं इस दरान आपको पद्नुत्ति मिल सकती है लेकिन जून का महिना परिशानिया खड़ी कर सकता है और करियर में अचानक से उतार चड़ाब आ सकता है अक्टूबर के महिने में काम के सिलसले में बाहर जाने के योग भी बन सकते हैं नवंबर और दिसंबर आपकी महनत से आपको सफल बनाएंगे वेपार जगत से जुड़े लोगों के लिए ये वर्ष उतार चड़ाब से भरा वर्ष साबित हो सकता है जनवरी का महिना तो अनुकूल रहेगा और आपके विदेशी संपर्कों का लाब भी मिलेगा वेपार में अच्छी उनत्ती के योग भी बनेंगे लेकिन फरवरी से लेकर अप्रेल के बीच आपके वेपार में तनाव बढ़ेगा कुछ कानोनी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है और मही से लेके अगस के बीच आपको किसी भी तरह के शोटकट से बचना चाहिए आपको अपने पिता जी या पिता के समान किसी व्यक्ति का सहीयोग मिलेगा जो आपके वेपार में आपकी उनत्ती कराने वाला साबित होगा व्रिश्यक पारिवारिक राशीफल 2023 के अनुसार व्रिश्यक राशी के जातक पारिवारिक जीवन को लेकर बहुत जादा संजीदा रहेंगे वर्ष की शुरुवात में शरीमाराज कुंडली के तीसे भाव में रहेंगे इस दुरान माता-पिता की सिहत में उतार-चराब रहेगा इस वर्ष जुलाई से सितंबर के बीच परिवार के वरिश सजस्यों को स्वास संबंदे समस्याएं परिशान कर सकती है विशेश रूप से आपके माता-पिता का स्वास पीड़ित हो सकता है और उनके आपके संबंद भी बिगड़ सकते हैं इसका पूरा ध्यान आपको रखना होगा हाला कि भाई भेनों का सयोग आपको प्राप्थ होगा और वैं आपके सुख को बढ़ाने वाले साबित होंगे व्रिष्चिक राशी वालों के लिए ये साल आर्तिक रूप से उतार चराप से बड़ा वर्ष साबित होने वाला है लेकिन इस वर्ष आपको विदेश जाना और विदेश जाकर अच्छा धन कमाने के अफसर प्राप्थ होंगे विशेश रूप से अगस से दिसंबर के बीच का समय इस दुरान किये गए आपके नीजी प्रियासों से आपको अच्छा धन लाब मिल सकता है आपके लिए फरवरी, एप्रिल, अगस और सितंबर के महीने सरकारी शेतर से लाब के योग बना रहे हैं लेकिन एप्रिल के अंच से लेकर अगस तक का समय अधिक हानी की स्तिथी भी दिखा रहा है इसलिए इस दुरान किसी भी तरह के निवेश से बच कर रहें और अपने धन को सही तरीके से इस्तमाल करने पर जोर दें ताकि किसी भी तरे का अप्रिय स्थिती का सामना आपको ना करना पड़े और वर्ष के अन तक आपके पास धन प्रचर मात्रा में उपलाद हो। इससे आपका आत्मभल भी मजबूत होगा और आप मन चाहे काम कर सकेंगे। चली की तीसी दिष्टी चटेबाब पर होने से चटाबाब सक्रिय रहेगा। इसलिए स्वास संबंदिद परिशानियां आपके सामने आ सकती है। आपके विरोधी भी इस दुरान ठोड़े प्रबल होएंगे। जिसकी वज़ा से आपको मान से तनाब भी रहेगा। चांकारी काम आएगी। 2023 साल आप सभी के लिए मंगल में ही हो। मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे वर्ष 2023 धनु के जातकों के बारे में। तब तक के लिए खुश रहें, मृष्ट को राते रहें। और अपनी पॉजिटिव अनर्जी अन्स्टोलोगर, numerologist, past life therapist, vastu and fengshui expert, tarot card reader, psychic healer and a life coach. Angels love for everyone, Atma, Namaste.